अपनाना देख्चेन बास्तोबुपस्ता पन आमीर आजीब आगामी एक बसरान मुजदे सम्पुर्ण न होये जबे शेतूर निर्मानकाज इटखोला गाटे निर्मियमान भराक शेतूर काज सर्जमीन पईत्तोक क करलें जलाशाशक कित्ती जोली आज इटखोला ब्रिज का इंस्पेक्शन पे हम आये थे उनके चेर्मन भी आये थे हमें लगा एक बार विजिट कर लेंगे आप देखेंगे यह structure of the main bridge तो completed है उसका अभी जो बाकी पेंडिंग वर्क है अभी आगे जाएगा 75% of work has been अभी approach road पे focus करेंगे और इसको भी जल से जल करके handover करने के लिए हमने request किया है they have also assured the same and public को बहुत जल्दी ही यह bridge use करने को मिलेगा यह हमारे आशा है and quality of work also हमारे engineer satisfied बोल रहे है इसका फिर कल भी एक testing हम बेखेंगे stress testing का तो काम अच्छे से हो रहा है हमें आशा है कि public जल से जल यह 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 यूश कर देखेंगे because of rain soda approach road का का काम तो थोड़ा delayed expected है but this is still as per the schedule तो हम at least by year end या next next year तक handover करना चाहिए तो हम यही request कर रहे है and they are also working actively on it that is what the hope is इसके लिए हमारे तरफ से पूरा support है और उनका पूरा labor and material component भी active चल रहा है तो हमारी पूरी confidence की कि तब तक तो हम definitely handle करता है financial कोई issue नहीं है जितना हमने estimate किया है उसके actually saving भी हो रहा है तो उसी saving में हम अगर आजू बाजू का road का भी repair ले सकते हैं तो वो देख रहे हैं financial issue वैसे कुछ नहीं है and work is being done despite any pendency also तो काफी काम आगे गया है irrespective of payments और आदोगाई तो इसमें in fact estimate का overshot भी हुआ नहीं है तो इसमें भी पब्लिक अभी उनको जाना है तो यह भी बहुत जल्दी हो जाएगा इसका कोई चिंता नहीं है वैसे कोई encroachment का issue नहीं था we had alignment issue with district judiciary also वह भी बहुत जल्दी गौहाटी हाई court ने cooperate करके approval कर दिया